नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे आज की इस video में। तो यार दोस्तों, आज की इस video में आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे पास एक Multimeter रखा हुआ है और साथ में हमारे पास एक LED bulb का ड्राइवर रखा हुआ है। तो दोस्तों इस video में हम आपको बताएंगे कैसे इस LED bulb driver के components को check किया जाता है। तो दोस्तों पिछली video में आपने देखा कि इन components का क्या-क्या नाम होता है और ये कैसे वर्क करते हैं। तो दोस्तों आज की इस video में मैं आपको बताऊंगा कि यार दोस्तों कैसे इनको check किया जाता है और ख़राब होने पर इनको रिप्लेस किया जाता है। तो दोस्तों जैसा कि मैंने आपको इनके सभी के नाम बताए थे, ये जो दो हैं ये हमारे फ्यूज होते हैं और दोस्तों साथ में जो ब्लू कलर के हैं इन्हें बोला जाता है MOB। दोस्तों साथ में ये जो ब्लैक कलर का एक आपको दिख रहा है ये तो इंडक्टर कॉइल, साथ में दोस्तों आप ये देख सकते हैं इन दोनों को PF capacitor बोला जाता है और एक कैपेसिटर हमारा यहाँ पे ये है, इसको भी कैपेसिटर बोला जाता है, साथ में इसको ट्रांसफार्मर बोला जाता है। डिटेल video देखने के लिए आप हमारी पुरानी video देख सकते हैं, मैं डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक दे दूंगा और ऊपर आई बटन में भी उस video को लगा दूंगा। तो दोस्तों टाइम को वेस्ट ना करते हुए चलिए आज का video स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरे पास ये दो Multimeter की ये दो पिन हैं जो कि मैंने यहाँ से कनेक्ट की हुई हैं अपने Multimeter में। और दोस्तों मैंने अपने Multimeter को सेट किया हुआ है बीप साउंड पे, आप देख सकते हैं जहाँ पे से कि हम कंटिन्यूटी check करते हैं। दोस्तों बेसिकली क्या होगा, जब मैं इन दोनों टर्मिनल को टच कराऊंगा तो यहाँ पे नीचे एक बीप का साउंड बचेगा, जिससे कि हमारा सर्किट पूरा हो रहा है ये हमें पता लगता है। तो दोस्तों बारी आती है LED bulb के ड्राइवर को check करने की। LED bulb के ड्राइवर को check करने के लिए हम स्टार्ट करते हैं अपने फ्यूज़ से, क्योंकि दोस्तों जो हमारी पावर सप्लाई होती है 220 वोल्ट सप्लाई होती है, वो फ्यूज़ से ही हमारे जो यहाँ पे MCPCB लगेगी वहाँ तक जाती है। तो दोस्तों चलिए स्टार्ट करते हैं इसकी टेस्टिंग। तो दोस्तों सबसे पहले हम यहाँ पे टेस्ट करेंगे इसके फ्यूज़ को और आपको बताएंगे कैसे फ्यूज़ को टेस्ट किया जाता है, हमारा फ्यूज़ सही है या ख़राब है कैसे पता लगाया जाता है। तो दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने अपने फ्यूज़ को टेस्ट किया, फ्यूज़ के दोनों टर्मिनल में मैंने अपने इस पॉजिटिव और नेगेटिव को लगाया Multimeter के। तो हमारे यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्यूज़ जो है दोस्तों बीप की साउंड करेगा। अगर आप फ्यूज़ के दोनों टर्मिनल्स पे लगाते हैं, अगर ये बीप की साउंड कर रहा है तो आपका ये फ्यूज़ एकदम ओके है। आप देख सकते हैं दोस्तों प्रॉपर तरीके से बीप की आवाज़ कर रहा है। साथ में हम सेम इसी तरीके से इस वाले वाले फ्यूज़ को भी check करेंगे। ये देखिए आप देख सकते हैं प्रॉपर तरीके से दोनों हमारे वर्क कर रहे हैं। दोस्तों उसके बाद बारी आती है MOB check करने की। दोस्तों MOB के check करने के लिए मैं यहाँ पीछे से MOB के दोनों टर्मिनल लेता हूँ। जैसे कि ये जो ये दो टर्मिनल हैं ये हमारे MOB के हैं और मैं अपनी MOB का check करूँगा। दोस्तों जब हम MOB को check करेंगे तो हमारे MOB में कोई भी साउंड नहीं आना चाहिए दोस्तों। तो हम एक बार अपनी MOB को check करते हैं। देखिए दोस्तों मैंने अपने MOB के दोनों टर्मिनल्स पर लगाया, यहाँ पे ना कोई वैल्यू बतानी चाहिए दोस्तों और साथ में ना कोई बीप की साउंड आनी चाहिए। अगर यहाँ पे बीप की साउंड आती है तो आपका ये एमओबी एकदम ख़राब है। दोस्तों उसी प्रकार से मैं फ्यूज़ में बताना भूल गया था, अगर आपके फ्यूज़ में ये कंटिन्यूटी की ये वाली साउंड नहीं आती है तो इसका मतलब आपका फ्यूज़ भी ख़राब है। सेम उसी प्रकार से एमओबी में दोस्तों कोई भी हमारी ना ही यहाँ पे रीडिंग आनी चाहिए और ना ही कंटिन्यूटी की आवाज़ आनी चाहिए। दोस्तों अगर ये आवाज़ आती है या फिर यहाँ पे कोई रीडिंग शो करता है, आप उस केस में क्या है अपने एमओबी को चेंज कर सकते हैं। दोस्तों ये जो दूसरा वाला एमओबी है इसको भी हम चेक कर लेते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये यहाँ पे यहाँ पे वैल्यू बता रहा है, इसका मतलब कि हमारी ये वाली एमओबी इसमें ख़राब है। दोस्तों हमें ये एमओबी इसमें चेंज करनी पड़ेगी। तो उसके बाद बारी आती है हमारा जो इंडक्टर कॉइल यहाँ पे है, इंडक्टर कॉइल को हम चेक करेंगे। दोस्तों इंडक्टर कॉइल में मैंने आपको बता दिया है क्या होता है कि एक कॉपर की वायर होती है और वो कॉपर की वायर प्रॉपर तरीके से हमारे इंडक्टर कॉइल में लपेटी हुई रहती है। दोस्तों बारी आती है इंडक्टर कॉइल की। दोस्तों इंडक्टर कॉइल को हम चेक करेंगे। इंडक्टर कॉइल को जब हम चेक करेंगे तो दोस्तों इसमें बीप की साउंड आनी चाहिए। अगर बीप की साउंड नहीं आती तो हमें इस केस में क्या है इंडक्टर कॉइल रिप्लेस करना पड़ेगा। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं प्रॉपर तरीके से इंडक्टर कॉइल में भी हमारी रीडिंग शो कर रहा है, इसका मतलब कि हमारा इंडक्टर कॉइल भी एकदम सही है। दोस्तों बारी आती है इसके बाद हमारे जो यहाँ पे ये पीएफ कैपेसिटर लगे हैं, ये नॉन पोलाइट्रिक कैपेसिटर रहते हैं दोस्तों, और जो हमारा ये बड़ा वाला कैपेसिटर ये पोलाइट्रिक कैपेसिटर रहता है। तो दोस्तों इनको हम चेक करेंगे कि ये साउंड करते हैं या नहीं करते हैं और आपको पूरा बताएंगे। दोस्तों मैं बता दूं दोस्तों, अगर आपका ये पीएफ कैपेसिटर दोस्तों पीएफ कैपेसिटर अगर आपका साउंड करता है तो इसका मतलब कि आपका पीएफ कैपेसिटर ख़राब है, और अगर साउंड नहीं करता है तो इसका मतलब कि आपका पीएफ कैपेसिटर सही है। देखिए दोस्तों मैं लगा के देखता हूँ। देखिए दोस्तों मैंने पीएफ कैपेसिटर में लगाया और हमारा पीएफ कैपेसिटर बिल्कुल भी आवाज़ नहीं कर रहा है, इसका मतलब कि हमारा ये वाला जो पीएफ कैपेसिटर है एकदम सही है। बारी आती है इस वाले पीएफ कैपेसिटर को चेक करने की, तो इसको भी एक बार चेक कर लेते हैं। दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते हैं कोई रीडिंग भी शो नहीं कर रहा है, कोई आवाज़ भी नहीं आ रही। अगर मेरी यहाँ इसमें आवाज़ आती है या फिर कोई भी इस कैपेसिटर में कोई भी रीडिंग ये यहाँ पे शो करता तो इसका मतलब कि मेरा ये पीएफ कैपेसिटर ख़राब होता और मुझे इसे रिप्लेस करने की ज़रूरत होती। दोस्तों उसके बाद जो बारी आती है हमारा जो ये मेन वाला कैपेसिटर है इसको चेक करने की बारी आती है। इसको हम चेक करेंगे दोस्तों। इस मेन कैपेसिटर में क्या है, हमारी आवाज़ नहीं आनी चाहिए और ना ही कोई रीडिंग शो होनी चाहिए। दोस्तों इसको ख़राब होने का एक चीज़ और होता है, आप देख सकते हैं इसके ऊपर ये तीन मार्क बने हैं। अगर एक कभी भी उभरा हुआ आपको दिखता है इसका मतलब कि आपका ये कैपेसिटर पूरा ख़राब है और आपको इसे रिप्लेस करना है। इस कैपेसिटर में अगर कंटिन्यूटी आती है या फिर आवाज़ आती है तो हमें इसे चेंज करने की ज़रूरत है, क्योंकि ये कभी भी कंटिन्यूटी शो नहीं करेगा। हाँ, रीडिंग शो कर सकता है क्योंकि इसमें थोड़ा बहुत करंट जो है वो स्टोर रहता है और वही करंट की वैल्यू यहाँ पे शो होती है। दोस्तों दोस्तों एक बार मैं इसे टेस्ट करूँगा और टेस्ट करने के लिए मैं दोनों टर्मिनल जो है इस पर लगाऊंगा।
तो आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे ना कोई रीडिंग शो कर रही है ना कोई आवाज़ आ रही है। इसका मतलब कि हमारा एक कैपेसिटर एकदम सही है। दोस्तों अब बारी आती है एट लास्ट हमारे इस ट्रांसफार्मर को चेक करने की। तो दोस्तों ये जो ट्रांसफार्मर है थ्री लाख का ट्रांसफार्मर होता है। एक बार हम इसको टेस्ट करते हैं दोस्तों, इसमें हमें क्या होता है दोस्तों, इसमें हमारी कंटिन्यूटी जो है प्रॉपर तरीके से इसमें हमें शो होनी चाहिए और साथ में आवाज़ भी आनी चाहिए। एक बार देखते हैं इसको चेक कर करके बीप की आवाज़ आनी चाहिए दोस्तों। अगर बीप की आवाज़ नहीं आती तो उस केस में हमारा ये ट्रांसफार्मर भी ख़राब है। एक लग इसका ये है, एक लग इसका ये है। दोस्तों आप देख सकते हैं प्रॉपर तरीके से जो हमारा ट्रांसफार्मर यहाँ पे वर्क कर रहा है। ये मैंने दूसरे लेग से भी इसको चेक कर लिया और हमारे ट्रांसफार्मर में एकदम बीप की आवाज़ आ रही है। दोस्तों यहाँ पे हमारा ये ड्राइवर आप देख सकते हैं, इसमें हमें बस एक ये एम ओ वी ख़राब मिली है और बाकी हमारा लगभग पूरा ड्राइवर सही है। तो दोस्तों यहाँ पे कुछ इस प्रकार से LED driver की टेस्टिंग की जाती है और जिस हिसाब से मैंने आपको बताया उस हिसाब से अगर आपका कोई भी कंपोनेंट वर्क नहीं करता तो इसका मतलब आप उस कंपोनेंट को चेंज कर सकते हैं और अपने LED driver को ओके कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की video में बस इतना ही। आपको हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताना और अगर आपको हमारी वीडियो से कुछ भी सीखने के लिए मिला तो हमारे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब करना और इस वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करना। तो दोस्तों जल्दी ही मिलते हैं किसी नेक्स्ट video में, तब तक के लिए गुड बाय।